सत्यकाते अहिंसा की बाती अमर जोती चलती रहे तेरे पदिचन हो पर बापु शास्त्री दुनिया सारी चलती रहे दुनिया सारी चलती रहे आप सभी को मेरा साधर प्रणाम मेरा नाम नीधी नायक है मैं डानेली करनाटका से हूँ आज मैं बापु जी और शास्त्री जी के जीवन पर कुछ बाते साचा करना चाहूंगी हमारा देश महान स्त्रियों और पुर्षों का देश है जिन्होंने देश के लिए ऐसे आगर्षिकारे किये हैं जिने भारतवासी सदा याद रखेंगे कई महापुर्षों ने हमारी आजादी की लडाई में अपना तन, मन, धन, परिवार सब कुछ अरपन कर दिया ऐसे ही महापुर्षों में से थे महात्मा गांधी जी और शास्त्री जी महात्मा गांधी जी और शास्त्री जी युक पुरुष थे जिनके प्रती पूरा विश्व आदर की भावना रखता था इन महापुर्षों का जन्म दो अक्टूबर को हुआ था महत्मा गांधी जी जिनके बारे में कुछ अज्यानी लोग कहते हैं कि गांधी जी ने क्या किया था तो मैं उन्हें वता दूं कि वो गांधी जी ही थे जिन्होंने उस सामराजवादी ताक्तों को जुकने पर मजबूर कर दिया था जो कहते थे कि हमारे राज में कभी सूरज अस्त नहीं होता वो गांधी जी ही थे जिन्होंने स्वच भारत स्वस्त भारत का स्वपन देखा वो गांधी जी ही थे जिन्होंने रामराज का स्वपन देखा लाम भादुर शास्त्री जी गांधी जी के अनुयाई थे उन्होंने गांधी जी के साथ कंधे से कंधा मिलाकर देश के लिए संखर्ष किया लाठिया खाई अनेकों बार जेल गए उनका जो जै जवान जै किसान नारा था वो आज भी जवानों और किसानों के लिए प्रेणना श्रोत है हमारी धाली में भोजन किसानों के प्रण से है हमारी सीमाओं की सुरक्षा जवानों के श्रम से है इनी दोनों के रहमों करम पर हमारा भारत आबाद है महत्मा गांधी जी और शास्त्री जी और तमाम नेताओं और सेनानियों के बलिदानों, आंदोलनों और जेली आत्राओं के फल स्वरूप पन्रा आगत सन 1947 को हमें आजादी मिली संखाष और बलिदान के प्रतीते गांधी जी और शास्त्री जी उनके आदर्शों को कभी नहीं भुलाया जा सकता पूरा राष्ट्र गांधी जी और शास्त्री जी का आभारी था, आभारी है और आभारी रहेगा जाय हिन धन्यवाद